तो चलिए देखो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अभी आपको एक चीज़ और मैं बताने जा रहा हूँ, अभी मुझे करना क्या है वो देखो। आ, मैं आपको ना कंपोनेंट के बारे में बताने वाला हूँ कि कंपोनेंट का मतलब क्या होता है रिएक्ट में। तो कंपोनेंट्स क्या होते हैं। अच्छा, आपको आ, और ना इंटरव्यू में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं कि जैसे कि कंपोनेंट्स के कितने टाइप होते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं दो टाइप्स होते हैं। मैं आपको बताता हूँ दो नहीं, बहुत सारे टाइप्स होते हैं। दो नहीं है, दो तो मेन मेन टाइप है। अब जो मेन मेन टाइप है उसके बारे में भी बता देता हूँ कि कंपोनेंट का मतलब क्या है, पहले वो बता देता हूँ। It is a piece of code, it is a piece of code. जैसे फंक्शन होता है, अगर आपने C Programming पढ़ी होगी तो फंक्शन बनाने के लिए फन वन लिखते हैं, ब्रैकेट्स लगाते हैं, curly bracket start, curly bracket close. Same है, ये भी सेम है, अभी मैं दिखाता हूं आपको। बस यहाँ पे एक चीज और मिलेगी आपको कि यहाँ पे एक फंक्शन, अभी बताता हूँ फंक्शन के जो टाइप है उसमें फंक्शन कंपोनेंट और क्लास कंपोनेंट दोनों चीज़ें बताता हूँ। अब ये फंक्शन कंपोनेंट है, अगर मैं बात करूँ रिएक्ट की, यहाँ तो लिखना पड़ेगा रिटर्न और उसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट, जो कोड लिखना है लिखो, और ब्रैकेट क्लोज, ये वाला ब्रैकेट इधर नहीं लिखना है, पूरा कोड लिखने के बाद ये अभी मैं करता हूं, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। मतलब ये सेम एज फंक्शन होता है, same as function but better than function. क्यों बताता हूं, बस but more powerful than function बोल सकता हूं, better than function, powerful than function, इसकी एक खासियत है। तो चलो एक अच्छी चीज़ है कि ये पावरफुल है, बेटर है। उसके बाद इसका एग्जांपल मैं कंपोनेंट का क्या बता सकता हूँ, जैसे कि एक स्क्रीन है, उसमें देखो ऊपर वाला जो पार्ट होता है इसको हम हेडर बोलते हैं, आपको भी पता है, और इधर वाला जो पार्ट होता है इसको हम फुटर बोलते हैं। अब हेडर में आपने कुछ लिख दिया, जैसे लिख दिया हेलो, तो अगर आपके पास सौ पेजेस हैं टोटल सौ, तो सबके अंदर एबीसी आ जाएगा। अगर आपने पहले पेज पे एबीसी लिख दिया हेडर में, तो आप देखोगे तो सौ के सौ पेज में एबीसी, मतलब कोड आपने एक बार लिख दिया तो आप उसको एज अ कंपोनेंट कहीं भी यूज कर सकते हो। कंपोनेंट का एग्जैक्टली मतलब बताता हूं, जैसे कि एक थाली है, थाली के अंदर आपने चावल रखा है, दाल रखी हुई है, रोटी रखी हुई है, सब्जी रखी हुई है, कंपोनेंट है। तो हमारा थाली मतलब ये पूरा का पूरा एक एप्लीकेशन है। एक एप्लीकेशन कैसे बनता है? जब उसके पास बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं और इन्हीं बहुत सारे कंपोनेंट्स के कलेक्शन को ही हम बोल रहे हैं ना एप्लीकेशन। और जावा में भी देखोगे कंपोनेंट ऐसे ही होते थे, बटन होता था, फ्रेम होती थी, ये फ्रेम है उसके अंदर एक बटन होती थी लॉगिन नाम की, फिर यहाँ पे टेक्स्ट फील्ड होता था, यहाँ लेबल होता था। तो ये सब क्या है? ये सब वही कंपोनेंट तो है यहाँ रिएक्ट में कंपोनेंट ही है JavaScript में। तो इसका भी आपको ध्यान में रखना है। तो मैंने आपको बता दिया कंपोनेंट क्या है। कंपोनेंट के टाइप की अगर मैं बात करूं तो आपको मैं कुछ टाइप्स बताने जा रहा हूं, कंपोनेंट्स के टाइप कौन कौन से। रुको पहले मिटा देता हूं, ये सब मिटा देता हूं यहां से।
कंपोनेंट्स के जो टाइप्स हैं मैं आपको वो टाइप्स बता देता हूँ। सबसे पहले तो है क्लास है, उसके बाद दूसरा जो है, जैसे कि मैं पहले लिखता हूँ कौन सा है यहाँ पे कंपोनेंट जो है Functional Component बोलते हैं जिसे, फंक्शन कंपोनेंट या Functional Component कुछ भी बोलो, Functional Component ये पहला टाइप है। पूछते हैं इंटरव्यूज में कि आप बता सकते हो कि कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं यहाँ पे, तो आप बोल सकते हो कि कंपोनेंट्स तो Functional Component होता है, उसके बाद एक क्लास कंपोनेंट होता है JavaScript में, उसके बाद और कौन सा होता है एच ओ सी, ये भी है, क्या है ये, हाई ऑर्डर कंपोनेंट, बताऊंगा आगे के पार्ट्स में। हमें एक एक करके हर एक टॉपिक को कवर करना है, कुछ भी नहीं छूटना चाहिए। हाई ऑर्डर कंपोनेंट, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो एक होता है प्योर कंपोनेंट, अलग अलग है। जब आप जैसे जैसे एप्लीकेशन को यूज़ करोगे आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता चलते जाएगा कि ये क्या होता है। इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं कंपोनेंट्स की, प्योर कंपोनेंट हो गया, उसके बाद कंट्रोल्ड कंपोनेंट, कंट्रोल्ड कंपोनेंट, उसके बाद अगर मैं बात करूं तो कंट्रोल्ड हो गया, अनकंट्रोल्ड। बस ये कंपोनेंट्स आपको ध्यान में रखने हैं कि ये कंपोनेंट्स होते हैं <clears throat> जो यूज़ होते हैं यहाँ पे JavaScript के रिएक्ट में, हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। एक आधा एग्जांपल बताता हूँ, रुको मैं एक फाइल बनाता हूँ, आपको एक नया कंपोनेंट बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको ओपन करूँ फर्स्ट, यहाँ पे सीएमडी लिखता हूँ, सीएमडी किया ओपन, सीएमडी ओपन हो गया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ क्या, मुझे कोड डॉट, बस ये विजुअल स्टूडियो ओपन करना है। पब्लिक पे आता हूँ, यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, न्यू फाइल, अरे नहीं पब्लिक पे नहीं, कहाँ आया मैं, पब्लिक पे नहीं, एसआरसी पे। पब्लिक में कुछ नहीं करना, एसआरसी के अंदर एक नई फाइल बनानी है मुझे, न्यू फाइल, और इसका नाम रख देता हूँ, आपको मैं क्या सिखा रहा हूँ, कंपोनेंट ना, तो कंपो रख देता हूँ, compo dot J S, JavaScript J S. अब मैं यहाँ कोड लिखने जा रहा हूँ, थोड़ा सा आपको चाहिए तो मैं फॉन्ट थोड़े बड़े कर देता हूँ ताकि आपको फॉन्ट अच्छे से दिखाई दे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको यहाँ लिखना पड़ेगा फंक्शन, ये वर्ड। अगर आप Functional Component यूज करना चाहते हो तो फंक्शन, फंक्शन का नाम क्या रखना चाहते हो, मैंने क्या रखा है, कॉम्बो नहीं कॉम्पो जेएस, तो इधर कॉम्पो लिख देता हूँ, कॉम्पो। अब JavaScript में पहला लेटर कैपिटल लिख ही रहा हूँ मैं। स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद आपको रिटर्न लिखना है, मैंने आपको पहले ही बोला रिटर्न लिखो। रिटर्न को स्टार्ट किया और जो कोड लिखना है आप इसके अंदर लिख सकते हो, आपको जो भी लिखना है। जैसे मैं अभी कुछ देर के लिए लिख लेता हूँ, इसके अंदर एक ही आ, आप डेटा लिख सक, अभी बताता हूँ कि मैं इसके अंदर क्या-क्या कर सकता हूँ। रुको, यहाँ लिखता हूँ एच वन टैग और एच वन टैग को क्लोज भी कर देता हूँ। रुको, एच वन इसको रन करा के अभी आपको दिखाता हूँ। और मैं यहाँ लिख देता हूँ हेलो फ्रेंड्स, स्पेलिंग ठीक है, हेलो फ्रेंड्स, एक ही कोड लिखा हुआ है, आप ध्यान देना। लेकिन आपको इसके नीचे एक बात याद रखना है, एक्सपोर्ट लिखना नहीं भूलना है। कहाँ पे बताता हूँ, एक टैग से ज्यादा आप लिख नहीं सकते इसके अंदर, रिटर्न के अंदर। बहुत सारे टैग अगर आपको लिखने हैं तो बताता हूँ कैसे, नहीं तो एक ही टैग चलता है। ये टैग हो गया ना, बस एक ही। अभी बताता हूँ, अगर दूसरा टैग टैग भी लिख के दिखाऊंगा, देखो क्या गलती होगी, दिखाता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, एक्सपोर्ट वर्ड लिखना है, एक्सपोर्ट, अरे एक्सपोर्ट, उसके बाद किसको, डिफॉल्ट। डिफॉल्ट लिखना ही पड़ेगा, क्यों लिखना पड़ेगा अभी बताता हूँ। डिफॉल्ट लिखना ही पड़ेगा आपको यहाँ पे, डिफॉल्ट। आ, किसको एक्सपोर्ट करना है, आपके इस कॉम्पो को, बस सेमी कोलन, बस हो गया। अब आते हैं हमारे किसमें, ऐप डॉट जे एस में। ऐप डॉट जे एस इधर है, ये कोड तो चलने वाला है, इसको हटा दूं क्या? ये नहीं चलाएंगे, चलो ये नहीं चलाएंगे अभी, इसको हटा देता हूँ कुछ देर के लिए। कहाँ तक है ये, हेडर से शुरू हुआ इधर तक, हटा दूं, हटा दिया। यहाँ क्या लिखूं, यहाँ मैं लिख देता हूँ चलाया जाए, स्टार्ट तो करो, और वो अपने आप क्लोज होगा बस। हाँ लेकिन एक बात और है, आपने इंपोर्ट कराया क्या अभी? इंपोर्ट कराओ, इंपोर्ट किसको, अभी आपने एक नई फाइल बनाई थी, उसका नाम क्या है, कॉम्पो। यहाँ पे जैसे कि आपको बहुत सारी फाइल्स दिखाई दे रही हैं, सेम वैसे ही है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अजय डॉट जे एस भी देखोगे तो यहाँ लिखते थे ना हम इंपोर्ट कॉम्पो फ्रॉम कहाँ से, वो लिखना ही पड़ता था ना। वैसे अगर आप जब ये ऐप डॉट जे एस को ओपन कर रहे हो उसमें भी आपको ये सब लिखना पड़ेगा ना, इंपोर्ट कॉम्पो फ्रॉम कहाँ से, फिर आपको सिंगल कोट लगाने पड़ेंगे, डॉट स्लैश लगा के कॉम्पो, ये लिखना पड़ेगा आपको, इंपोर्ट करोगे तब। अब इससे क्या होगा, ये तो चलने ही वाला है, आपको भी पता है, मैं इसको एग्जीक्यूट जब करूंगा ये ऐप तो चलने ही वाला है इंडेक्स की वजह से। क्यों इंडेक्स दिखाऊं मैं आपको, मेरा इंडेक्स डॉट जे एस किधर है, इंडेक्स डॉट जे एस में आप अजय को चला रहे हो क्या? अजय को मत चलाओ, अब आप ऐप को चलाओ। ऐप को चलाओगे तो ऐप क्या करेगा, ऐप डॉट जे एस खुद तो चलने ही वाला है। कहाँ गया ये, तो ये ऐप के अंदर का कोड किधर है, ऐप डॉट जे एस किधर है, हाँ। अब सबसे पहले आपका ये कॉम्पो चल जाएगा, आपने जो बना के रखा हुआ है फाइल के अंदर उसको इंपोर्ट भी कर लिया, वो चल जाएगा, वो एज अ कंपोनेंट काम कर रहा है, आप उसको यूज कर सकते हो कितनी भी बार, आप ये कोड को एक से ज्यादा बार, और ऊपर से आप यहाँ पे और भी कोड लिख सकते हो। अच्छा आपने डीव टैग लिखा हुआ है, इसके अंदर कितना भी कोड लिख सकते हो। आ, मैं एक काम करता हूँ, मैं जैसे लिखता हूँ यहाँ पे मुझे क्या लिखना चाहिए, H one tag, H one, उसके बाद मैं लिखता हूँ एच वन, ठीक है, क्लोज करने के लिए। उसके बाद लिख देता हूँ हेलो हेलो CoDing SeeKho ऐसे बोल देता हूँ, बस सेव किया। अब इसको एग्जीक्यूट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एग्जीक्यूट करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा npm start। Start करते हैं, देखते हैं क्या होता है। दोनों ब्राउज़र को भी आप चालू रख सकते हो चाहो तो, वहाँ से भी रिफ्रेश कर देते तो भी चल जाता, लेकिन अभी ये क्या करेगा, स्टार्टिंग द डेवलपमेंट, अभी ये फिर से करेगा तीसरी बार। इसको क्लोज कर दो, इसको भी क्लोज कर दो, यहाँ से देख सकते हो ऐसे वो, हाँ लेकिन अभी एरर है, देख लेते हैं एरर क्या है। हमारे कुछ मॉड्यूल में एरर है, यहाँ पे करली ब्रैकेट, रुको देख लेता हूँ कहाँ नहीं दिया है, कहाँ गया मेरा प्रोग्राम, कॉम्पो किधर है, कॉम्पो वाली हमारी फाइल, हाँ ये फाइल, करली ब्रैकेट स्टार्ट है। और अच्छा मैंने यहाँ दो ब्रैकेट्स नहीं लगाए कॉम्पो, ये फंक्शन जैसा काम कर रहा है ना, आपको ब्रैकेट्स भी तो लगाने पड़ेंगे, मेरा ध्यान नहीं था वहाँ पे। वापस से देखता हूँ, रुको कहाँ गया ब्राउज़र, ये देखो हेलो CoDing SeeKho, हेलो फ्रेंड्स आया। एक काम करता हूँ, आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं, ये देखो यहाँ पे एक चीज़ और दिखाता हूँ, इसको भी मिनिमाइज कर रहा हूँ मैं ना, आ, मेरे कहाँ गया ऐप डॉट जे एस, इधर ही ना लिखता हूँ कॉम्पो दो तीन बार, कॉपी, ये कंपोनेंट को दो तीन बार यूज़ करेंगे, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार कॉपी किया। अभी रन करते हैं, रन क्या डायरेक्ट वो अपने आप ही रन होता है सेव करने पे। ये देखो ना, मतलब इस कंपोनेंट को आपने यूज करके दिखा दिया, कौन से वाले को, ये क्या आपने कॉम्पो डॉट जे एस बनाया था ना इधर। लेकिन अगर आपने यहाँ कोई और टैग लिखने की कोशिश की, एच टू, दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम होगी, एच टू और यहाँ लिख दिया आपने फिर से एच टू और यहाँ लिख दिया बाय, ये गलत है, ये पहले ही एरर दे रहा है, ये पहले ही एरर दे रहा है, ये एरर दे रहा है, देख लो, क्योंकि एक ब्रैकेट के अंदर कहाँ गया, J S X expressions must have one parent element, एक ही एलिमेंट होना चाहिए, जे एक्स एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, ये एरर है। कभी कभी एरर हमें समझ में नहीं आती, एरर कौन सी है, J X expressions must have one parent element. अभी देखो क्या करते हैं, आप एक काम करो, इधर लिख दो डीव, डीव आप देखोगे क्या यहाँ क्या लिखा है, पढ़ो, डीव टैग, ये दिख रहा है क्या, डीव टैग, ये डीव टैग आप इसको यूज कर लो, सबसे अच्छा है डीव टैग यूज कर लोगे आपका काम हो जाएगा। लिख दूं क्या डीव टैग, कहाँ गया कॉम्पो में, यहाँ लिख देता हूँ अरे डिव टैग यहाँ से स्टार्ट होगा और उसके बाद कहाँ ख़त्म होगा, रिटर्न के अंदर ही ख़त्म भी करना है इसको इधर, और यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा डिव। बस अभी देखते हैं इसको, क्या कोई एरर आ रही है? नहीं आ रही, ख़त्म हो गया। ये देखो, मतलब एक से ज़्यादा आपको अगर ऐड करना है टैग को तो आप ऐड कर सकते हो। बस डीव लिखो, डीव के अंदर सब लिखो, जो लिखना है वो, जितना भी लिखना है उतना लिख सकते हो। देखो धीरे धीरे प्रैक्टिस से होगी ये चीज़ें, एक बार में नहीं होती, समय लगता है चीज़ों को समझने में। चलिए फिर आज के लेक्चर में इतना ही, बाकी हम अपने अगले लेक्चर में बात करते हैं। चलिए फिर बाय सबको।